जिस जिस के लिए मैंने लूट के रास्ते बंद किये हैं, वो मुझसे आजकल इतना स्ने दिखा रहे हैं कि पूछिए मत, साथ दून में सो बार मुझे याद करते हैं एक मंच पर इखटा होकर इतनी गालिया शायद ही किसी को दी गई हो साथियों, इनके लिए मोधी को गालिया देना प्रात्विक्ता है मेरे लिए प्रात्विक्ता है कि देश का इमानदार टैक्सपेयर जो इतनी महनत करता है परिश्रम करता है, उसके द्वारा सरकार को मिली एक एक पाई का सही इस्तमाल हो हमारे हाँ किस तरह जनता के पैसे को जनता का न समझने की परंपरा अर्षे तक हावी रही है आप भी बली बाती जाते हैं अगर ऐसा न होता तो सेक्ड़ो योजनाए दसकों तक अधूरी न रहती अटकती भटकती न कर रहती और इसलिए हमारी सरकार योजनाओं में देरी को अपराधिक लापरवाई से कम नहीं मानती मैं आपको सरफ दो तिन उधान देता हूं कि पहले के दसकों दसकों में परियोजना है बांसागर उसका नाम है यह योजना करीब करीब चार दसक पहले शुरूए दी चालिस साल पहले उस समय अनुमान लगाया गया था कि तीन सो करोड रुपिये में इसका काम पूरा हो जाएगा लेकिन यह लटकी रही अटकी रही पता नहीं कि इसका इंट्रेस होगा कि 2014 में हमारी सरकार बनने के बाद इस पर फिर से काम शुरू करवाया गया अब तक इसकी लागत राशी बढ़कर कि तीन हजार करोड रुपिय हो गई है कि ऐसे तो था नहीं कि पहले की सरकारों को कोई काम करने से रोक रहा था मना कर रहा था तब तीन सो करोड रुपिय की तंगी भी हो यह कोई गले उतने वाली बात नहीं है दरसल काम समय से पुरा हो इसकी बीतर से ही जग इच्छा शक्ति जाहिए वेस्टेड इंट्रेस से परे सोच हो उसका भाव था सोच एही जी ठीक है देर होती है तो होती रहे चलता है चलने तो मेरा क्या नुक्षान है और हमारे देश में दुर्भागी के दो शब्द बड़े मैं हमेशा उल्ले करता हूं कौन दो शब्द है जितने समस्या पादा किये हमारे देश में कोई भी काम लेकर के जाओ तो पहले पूझेगा मेरा क्या और मेल नहीं बैठा तो कहेगा फिर मुझे क्या कि मेरा क्या और मुझे क्या उसी का यह हाल है एक और नहीं की मैं बात पताता हूं जार्खट बे मंडल नहीं यह भी चार दसक से अधुरी थी और तब तो संयुक्त बिहार भी था माजी जी बैटे हैं हमारे यहार तब तो संयुक्त बिहार था जब इसकी शुरुवात की गई तो इसकी लागत थी सरफ तीस करोड और अब यह बांद करीब चोबी सो करोड रुपिये खर्च के पूरा करने के नौब बताई है तीस करोड से चोबी सो करोड बताई है यह किसका परज़ा है यानि यह परियो जना लटकने की असी गुना किमत देश का इमानदार करदाता चुका रहा है भाई और भेनों आप लोग गोटा ले की खबरे सुनते थे तो अलर्ट हो जाते थे अच्छी बात है लेकिन देश में इस तरह की सेक्ड़ परियोजनाव में देरी की वज़े से देश का जो लाखों करोड रुपिये आप जैसे मानदार करदाता का जो पैसा लगातार बरबाद हो रहा था उसकी किसी से परवा नहीं की थी इस पैसे को सम्मान देना हमारी सरकार की प्राथ्विक्ता थी और इसलिए ही सरकारी ववस्ता में लेट लतिफी की सहस्कृति को बदलने का मैंने पहले दिन से प्रयास किया मैं एक-एक राजी के मुख्य सचीव को लेकर के बैठा हूँ एक-एक मंत्राले के सचीव को लेकर के बैठा हूँ कि कुछ भी हो लेकिन योजनाओं में देरी नहीं होनी चाहिए जनता का पैसा बरबाद नहीं होना चाहिए साथ यो आपको हैरानी होगी बारा लाग करोड रुप्य से जादा की पुरानी योजनाओं की समिक्षा मैंने खुद की है और उसको समझ सहोंचे बहार निकाल करके अज धर्ती पर उतारने पर लगा हुआ हो साथ यो जितने भी प्रोजेक्स की प्रगती के माध्यम से समिक्षा के गई उनमें से अधिक तर पूर्वी भारत के हैं दौरतित के हैं ये भी हमारी सरकार की प्रात्मिक्ता का एक और बड़ा हिस्सा रहा है पूर्वी भारत को नए भारत की विकास का ग्रोथ है इंजिन मनाना सबका साथ सबका विकास के हमारे विजन का ये बहुत महत्वपुन पहलू है आपने अने एक बार ये रिपोर्ट किया है कि कैसे पुर्वी और उत्तर पुर्वी भारत में दसकों बाद पहली बार रेल पहुँच रही है पहली बार एर्पॉर्ट बन रहे है पहली बार बिजली पहुँच रही है